Welcome and welcome back to your channel Easy Notes. <clears throat> Sorry, मेरा गला बहुत ख़राब है। जैसे कि हमने कहा था कि आज ट्यूसडे है और ट्यूसडे को हम लेकर आए हैं Businesscommunication के नोट्स। तो जब मैंने सिलेबस वाले वीडियो में बताया है कि Businesscommunication की यूनिट वन में communication के बारे में है, एंड बट ऑब्वियसली कॉमर्स में आ ही गए हो तो नेचर, स्कोप, फीचर, कैरेक्टर, पर्पस, ये सब तो पढ़ना ही पड़ेगा। तो वो सारी चीज़ें हैं। तीन टॉपिक हैं यूनिट वन में। पहले में communication का इंट्रोडक्शन है जो कि ये सारा आपको दिया है अभी जो मैं पढ़ाऊँगी इस वीडियो में। दूसरा टॉपिक है हमारा टाइप्स ऑफ communication, जिन्हें बेसिकली हम फॉर्म्स ऑफ communication कहते हैं, फॉर्मल, इनफॉर्मल, जिसमें से informal exam point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू बेस्ड होता है तो बात ही अलग है। एंड तीसरा टॉपिक है बैरियर्स टू communication. तो वो जो दोनों टॉपिक्स हैं फॉर्मल, इनफॉर्मल और बैरियर्स टू communication, वो हम कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, जिसको कोर्स में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम है ना कि सिलेबस क्या है क्या नहीं, तो उत्तर प्रदेश में तो जो सिलेबस है वो मैंने अपडेट कर दिया है, आई बटन में लिंक भी आपको दिया होगा, तो वीडियो जाके देख लो, तो आप एक बार सिलेबस के लिए क्लियर हो जाओगे कम्प्लीटली। ओके, तो जब बात आती है communication, what do you mean by communication? मैं क्या कर रही हूँ, कम्युनिकेट कर रही हूँ किससे? आप लोगों से, जो भी मेरी ऑडियंस है। अब, अब आप लोगों के दिमाग में कोई थॉट आया होगा, आइडिया फ्रेम हुआ होगा, तो कुछ लोग कमेंट डाउन कर रहे होंगे कुछ, तो वो क्या है, वो communication ही तो है। तो <coughs> सॉरी, एवरीथिंग <coughs> जो भी हमारे आसपास है, हम जिससे भी कम्युनिकेट करते हैं या थॉट्स या आइडियाज़ एक्सचेंज करते हैं, कम्युनिकेट वर्ड नहीं यूज़ करते, चलो तो डेफिनेशन ही पूछी गई है, थॉट्स आइडियाज़ एक्सचेंज करते हैं या एक्सप्रेस करते हैं वट एवर वी फील, जो हमें बोलना होता है, जो हमारी आइडियोलॉजी होती है, फीलिंग्स, वो जब हम एक्सप्रेस करते हैं तो उस एक्सप्रेशन को communication कहते हैं। अभी जैसे कि डेफिनेशन लिखने का थोड़ा सा एक प्रोफेशनल सा जो वे होता है वो ये होता है कि, अ, the word this is derived from this language, ये लिख के लिखा जाता है। तो अभी जो communication है, the word communication is derived from a Latin word, Latin word communicare, communicare. Okay, अभी मार्कर नहीं है, ठीक है। So communicare, C O double M U N I C A R E, communicare, which means sharing, popularising, spreading. आप कोई भी मतलब निकाल सकते हो, पर बेसिक अगर मतलब जो मोस्ट अप्रोप्रिएट उन्होंने दिया है बुक में और जो माना जाता है लैटिन में कम्युनिकेयर का मतलब, दैट इज़ शेयरिंग। अगर हम सिंपल से communication की डेफिनेशन बताएं तो communication is the exchange of thoughts, ideas, expressions between two और मोर पीपल। एक के बीच में तो हो नहीं सकता, खुद से बातें करो, किससे बातें करो, विद योर सोल, ये सब बुक नहीं मानती, ठीक है। Communication is always between two और मोर पीपल। तो ये सिंपल डेफिनेशन है। केथ डेविस की डेफिनेशंस बहुत छोटी होती हैं ऑलवेज, जितना मैंने देखा है ऑलमोस्ट छोटी छोटी डेफिनेशंस होती हैं, आपको याद करनी है आप करिए बुक से।
और डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा नोट्स का, अपडेट होता रहेगा लिंक, ठीक है। जैसे जैसे मैं अपडेट करती रहूँगी नोट्स, वैसे वैसे लिंक भी अपडेट होते रहेंगे। तो अभी जब हमें पता चल गया कि communication क्या होता है, तो अब कॉमर्स में है तो क्या पढ़ेंगे, कैरेक्टरिस्टिक पढ़ेंगे, स्कोप पढ़ेंगे, नेचर कैरेक्टरिस्टिक बात एक ही होती है, स्कोप पढ़ेंगे, एडवांटेज डिसएडवांटेज हो तो ठीक है, वरना रोल, वरना सिग्निफिकेंस, तो ये सब। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए लेट्स गेट स्टार्टेड। तो पहला जो हमारा टॉपिक है हमारे पास communication में, वो है Characteristics of communication. अब communication की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकती हैं, कुछ ध्यान में आ रहा हो? अच्छा ये बताओ, मैम कहती हैं बी क्वाइट, है ना, सबको कहा ही होगा क्लास में या कॉलेज में तो शायद इतना नहीं कहती, क्लास में तो स्कूल डेज़ में तो रह सकते हो चुप, चुप रह सकते हो। मैं इंट्रोवर्ट्स की या दुखी लोगों की बात नहीं कर रही हूँ, मैं जेन्युइनली क्वेश्चन पूछ रही हूँ। कैन यू स्टे क्वाइट? चुप रह सकते हो? नहीं रह सकते हो। वी नीड टू कम्युनिकेट, बोलना ही पड़ता है, और ज़रूरी नहीं कि गप्पे लड़ाने हो, कोई इंपॉर्टेंट काम भी अगर पड़ जाता है तो वी नीड टू कम्युनिकेट। तो सबसे पहली जो कैरेक्टरिस्टिक communication की है, भूलना मत, क्योंकि communication इज़ अनअवॉइडेबल। अनअवॉइडेबल से बेटर एक वर्ड है inevitable, I N E V I T A B L E, inevitable. Inevitable अगर ये लिखोगे हेडिंग में तो थोड़ा सा, अ, क्या आई कैचिंग रहेगा ये, ठीक है। तो थोड़ा सा प्रोफेशनल लिखोगे तो आगे भी हेल्प करेगा, वोकैबुलरी अच्छी होएगी। तो वही चीज़ है इसमें, communication इज़ अनअवॉइडेबल। आप ये एग्जाम्पल लिख सकते हो या आप एग्जाम्पल लिख सकते हो किसी फॉर्म का, कोई फॉर्मल सा एग्जाम्पल, तो वो प्रॉपर एक पैराग्राफ बन जाएगा। फिर देखो, बहुत, अ, ध्यान रखना कुछ चीज़ें, यूनिवर्सल वाली जो कैरेक्टरिस्टिक होती है, कंटिन्यूस प्रोसेस वाली जो कैरेक्टरिस्टिक होती है, मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट मैनेजमेंट के हर थ्योरेटिकल सब्जेक्ट में ये कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। जैसे प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट में पढ़ा था अभी हम लोगों ने, जिसने नहीं देखा है वीडियो, मैंने आई बटन में लिंक दिया है, प्लीज़ जाके देख लो, ठीक है। प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट का वहाँ पे यूनिट मैंने एक्सप्लेन कर दिया है मैंने। तो वो क्या होता है, या तो कंटिन्यूअस और यूनिवर्सल तो ऑलमोस्ट 90% जितने भी थ्योरी सब्जेक्ट हैं उनमें ये कैरेक्टरिस्टिक मिलेगी उनके टॉपिक्स में, ठीक है। Management is also continuous and universal, और मैनेजमेंट करने के लिए communication तो इंपॉर्टेंट है ना, तो सेम चीज़ communication की भी दो कैरेक्टरिस्टिक्स, कंटिन्यूअस और यूनिवर्सल। एक बताई इनइवाइटेबल मतलब अनअवॉइडेबल, तीन हो गई। चौथी जो मैंने आपको डेफिनेशन में बताई थी वो ये थी कि बिटवीन टू और मोर पीपल, है ना, दो या दो से ज़्यादा, एक के एक इंसान से communication नहीं हो सकता। तो अब जो चौथी आप लोग ड्राइव कर सकते हैं यहाँ से कि टू वे प्रोसेस है, it's a two way process. सिर्फ बोलते रहो बोलते रहो कैसे काम चलेगा। जैसे मैं सिर्फ आपको लेक्चर दे रही हूँ पर मुझे फीडबैक तो आप देते हो ना, तो ये टू वे प्रोसेस हुआ कि नहीं हुआ। चाहे आप कमेंट डाउन करो, चाहे आप लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, तो प्लीज़ कर भी देना, ठीक है। फीडबैक चाहिए ना, टू वे प्रोसेस होता है। तो टू वे प्रोसेस होता है communication. ये चार चीज़ें हो गई। यूनिवर्सल होता है, कंटिन्यूअस होता है, इनएविटेबल मतलब अनअवॉइडेबल होता है और टू वे प्रोसेस होता है। और अगर Characteristics की हम बात करें, जैसे कि इसमें मैंने लिखा हुआ है शॉर्ट लिव्ड और कंटेक्सचुअल, ये थोड़ा समझाने वाला है। समझाने वाला है इसलिए कि communication ना कंटेक्सचुअल होता है। अक्सर सुना है लोगों को कि यार शब्दों पे मत जाओ, भावनाओं सम, भावनाएँ समझो मेरी, मेरा वो मतलब नहीं था, मेरा वो मतलब नहीं था। तो इस इन सब चीज़ों का मतलब क्या होता है? कॉन्टेक्स्ट, कि आपने किस कॉन्टेक्स्ट में बात बोली, किस इंटेंशन से बात बोली और क्या आइडिया रिप्रेजेंट करने के लिए आपने वो बात बोली। ठीक है, समझने का फिर हो जाता है कभी-कभी। ठीक, तो ये तीन तीन पॉइंट याद हो पाएंगे। देखो कॉन्टेक्सचुअल अगर तुम्हें याद हो गया है तो कॉन्टेक्सचुअल कब होता है? जब समझ का फेर, तो प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग है ना। communication की कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है कि इट इम्प्रूव्स अंडरस्टैंडिंग। अगर कंटेक्सचुअल है, जो तुमने बोला मैंने वो समझ लिया, तो अंडरस्टैंडिंग हमारी अच्छी हुई कि नहीं हुई? तो अंडरस्टैंडिंग, ठीक। अगर अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तो मिसअंडरस्टैंडिंग कम से कम होगी ना। तो तीसरा पॉइंट क्या बन गया? एलिमिनेट्स मिसअंडरस्टैंडिंग। एक एक पॉइंट रिलेट करोगे ना तो आठ पॉइंट बन गए तुम्हारे। ठीक, inevitable, universal, continuous, two way, चार ये। पांचवा जो था वो मैंने बताया अभी कि इट्स कंटेक्सचुअल, हम किसी रेफरेंस में ही तो बात करते हैं ना, एक बात के दो मतलब होते हैं पर हमारा अपना रेफरेंस होता है, तो वो कंटेक्सचुअल, कंटेक्सचुअल अगर मैं समझ गई तो इम्प्रूव्स अंडरस्टैंडिंग, और अंडरस्टैंडिंग इम्प्रूव हो गई तो एलिमिनेट्स मिसअंडरस्टैंडिंग। तो सात पॉइंट्स हो गए। आठवां जो था शॉर्ट लिव्ड प्रोसेस है, मैंने बोला आपने सुन लिया communication, आपने फीडबैक दे दिया, communication ख़त्म। It's a short lived process. हाँ, आप किसी की बातें बहुत लंबी हो रही हैं, that is something else, but it is a short lived process. सदियों तक नहीं चलता है ये। हमने एक, एक बात पाँच साल पहले बोली थी तो पाँच साल बाद अब उस बात पे फीडबैक आ रहा है। ठीक है, तो communication is instant and short lived process. ठीक है, नौ दस बहुत Characteristics हो गई, फिर भी मैं पढ़ दे रही हूँ। लास्ट है lead leads to achieve organisational goal, but obvious है। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है Scope of communication. अब communication का स्कोप कहाँ, जब communication अवॉइडेबल ही नहीं है तो स्कोप तो बहुत होगा ना, personal life, professional life, political life, social life, industrial life, business life, corporate life, employee life, job life, और कह सकते हैं कि अ, अगर हम फ्रेंडशिप में कहें, रिलेशन वाइज कहें, स्कोप इज़ अनलिमिटेड। ठीक है, अनलिमिटेड। तो ये एक्सप्लेनेबल वाला टॉपिक तो नहीं है। ठीक है, जब हम बात करते हैं पर्पस की, तो communication का पर्पस क्या होगा? बात क्यों ही, कोई बात क्यों ही करेगा? कुछ बताने के लिए, कुछ सुनने के लिए, है ना। तो टू कन्वे अ मैसेज या to receive a message, to give और receive information, to persuade people, किसी को मोटिवेट करने के लिए, किसी को राज़ी कराने के लिए, ठीक है। To motivate people, to persuade people and to control people और टू डायरेक्ट पीपल। तो ये पर्पसेस हैं। टू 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 लगा के जितना याद आ रहा है आप सब लिख सकते हो। ऑल आर पर्पसेस, कोई स्पेसिफिक हेडिंग नहीं है कि नहीं यही लिखना है, ठीक है। Then we have elements. Elements specific हैं, मैंने पांच मेंशन किए हैं, कहीं कहीं चार होते हैं, कहीं कहीं पाँच, कहीं कहीं छः और कहीं कहीं सात, ठीक है। बट बेसिकली हम ये पांचों को बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं, इसलिए मैंने ये पांच मेंशन किए हैं। पहला है सेंडर। सेंडर को हम सोर्स भी बोल सकते हैं, ठीक है, और ओरिजिनेटर भी बोल सकते हैं और ट्रांसमीटर भी बोल सकते हैं। सेंडर से ही इंफॉर्मेशन ओरिजिनेट हुई है तो वो सोर्स हो गया और वो ओरिजिनेटर हो गया, और वही आके इन्फॉर्मेशन ट्रांसमिट करेगा तो वो ट्रांसमीटर भी हो गया। तो सेंडर, ट्रांसमीटर, ओरिजिनेटर, सोर्स, चारों में से कुछ भी। Then we have message. अगर उसके दिमाग में कोई आइडिया आया तो वो मैसेज फ्रेम करेगा ना, तो दूसरा एलिमेंट है बात करने का मैसेज। तीसरा एलिमेंट है मीडियम। अब वो मैसेज भेजेगा कैसे? या तो वो बोल के भेजेगा, वो वर्बल हुआ, या तो वो इशारों में भेजेगा, वो जेस्चरल हुआ, या तो वो लिख के भेजेगा, वो रिटन हुआ। तीन फॉर्म्स हैं, ठीक है। तो वो तीनों में से किसी एक मीडियम का यूज़ करेगा ना, तो वो मीडियम में चैनल हो गया, ठीक है। अब बा-, पा-, चौथा एलिमेंट है रिसीवर। किसी को तो भेजेगा ना, कोई तो रिसीव करेगा। रिसीवर देखो, अ, रिसीवर बल्क में भी हो सकते हैं, एक भी हो सकते हैं। सेंडर भी बल्क में भी हो सकता है, एक भी हो सकता है। हो सकता है कि पब्लिक अपील जाए किसी एक लीडर के पास, या हो सकता है कोई एक लीडर पब्लिक अपील खुद ही करे, तो दोनों चीज़ें हो सकती है, ठीक है। तो, अ, रिसीवर। उसके बाद लास्ट है हमारा feedback. Feedback is very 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 important element of communication. जब फीडबैक नहीं मिलेगा तो communication इनकम्प्लीट होगा। तो फीडबैक communication का वो एलिमेंट है जो उसे कंप्लीट करता है, ठीक है। अच्छा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बता दूं, communication के एलिमेंट, उसका प्रोसेस और 7Cs of communication, ये जो तीनों मैंने मिड में लिखे हैं इसी वजह से, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट में भी आते हैं, लॉन्ग में भी आते हैं, और अगर इनसे एम सी क्यूज़ भी मैंने देखे हैं, कई सारे बनते हैं, ठीक है, कि कितने एलिमेंट्स होते हैं, तो कन्फ्यूजन्स होती हैं लोगों को बहुत कि 4 होते हैं कि 5 होते हैं कि 6 होते हैं कि 7 होते हैं। If the option is containing 5 तो 5 करो, और if the option is containing 4 तो 4 मोस्ट अप्रोप्रिएट है। अगर 4 नहीं है तो 5 करो, ठीक है, क्योंकि यूजुअली मैंने सर्च बेसिस पे देखा है कि 4 सबसे टॉप पे आता है, मतलब सबसे ज़्यादा 4 कहा जाता है। बट इफ़ अगर आपकी टीचर या फैकल्टी ने आपको लेक्चर दिया है या आपकी बुक में 5 लिखा है तो do it 5, okay, do it 5 और 6, whatever you have read, ठीक।
एंड देन प्रोसेस की बात करते हैं। देखो मेरा जो मानना है, व्हाट आई थिंक, मैंने इसे ऐसे फ्रेम करा हुआ है, बहुत जगह बहुत कुछ फ्रेम है। मेरा क्या है कि, अ, व्हाट आई डू इज़ इनकोडिंग के नीचे डिकोडिंग करती हूँ मैं, ठीक है। एंड अगर मैं क्रॉस सेक्शन करूँ, देखो मेरा ऐसे बनता है फॉर्म, ऐसे ऐसे और ऊपर नीचे, इनकोडिंग के नीचे डिकोडिंग, चैनल से फीडबैक, सेंडर से रिसीवर, ठीक है, जस्ट ऑपोजिट। अगर आपको ऊपर की लाइन भी याद है ना, अगर सिर्फ सेंडर, इनकोडिंग और चैनल, तो उसके ऑपोजिट आप नीचे लिख सकते हो, लाइक इनकोडिंग का डिकोडिंग, चैनल का फीडबैक और सेंडर का रिसीवर, ठीक। अब जो मैंने आपको अब तक पढ़ाया वो बहुत बहुत सिंपल है समझना कि सेंडर इनकोड क्या करेगा, आइडिया ही तो फ्रेम करेगा ना, ठीक। और जब वो फ्रेम करेगा तो क्या बन जाएगा, मैसेज। मैसेज को चैनल के थ्रू क्या भेजेगा, ट्रांसमिट करेगा, तो यहाँ पे ट्रांसमिशन, ठीक। ट्रांस रिसीवर क्या करेगा, मैसेज ही तो रिसीव करेगा ना, ठीक। और डिकोड क्या करेगा, मैसेज तो डिकोड करेगा ना, तो मैसेज के नीचे मैसेज, आइडिया के नीचे रिस्पॉन्स, ठीक। मैसेज उसने डिकोड कर दिया तो डिकोड करने के बाद रिस्पॉन्स करेगा ना, तो रिस्पॉन्स क्या करेगा, रिस्पॉन्स का क्या होगा, फीडबैक होगा, and feedback will again go to the sender. तो इससे क्या प्रूव हो गया, communication is a continuous process, ये प्रोसेस है, ठीक। आप जैसे भी चाहें आप लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है, बट मुझे लगता है ये बहुत ज़्यादा जल्दी याद हो सकता है कि जस्ट ऑपोजिट, इनकोडिंग के नीचे डिकोडिंग, चैनल से फीडबैक, सेंडर से रिसीवर, ऑपोजिट ऑपोजिट, तो याद हो जाएगा, ठीक है। सेंडर ऑब्वियसली बात है आइडिया इनकोड करेगा और मैस-, वो इनकोड होने के बाद मैसेज बन जाएगा, रिसीवर मैसेज रिसीव करेगा और डिकोड होने के बाद रिस्पॉन्स बन जाएगा, ठीक। And the next we go to 7 Cs. देखो 7 सीज कई कई जगह डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, मतलब एक आध दो, अ, सीज थोड़े डिफरेंट होते हैं और कई कई जगह यही होते हैं, बेसिकली यही होते हैं, ठीक है। एंड, uh, उस 7 सीज का अगर आता है लॉन्ग में भी शॉर्ट में भी एमसीक्यू आता है, that is very good and great, doesn't matters. अगर लॉन्ग शॉर्ट दोनों में आता है, शॉर्ट में आता है तो भी डिस्क्रिप्शन तो मांगेगा ही मांगेगा। तो मैंने क्या किया है, मैंने, अ, छोटे-छोटे कीवर्ड्स जोड़ दिए जो, जो आपको बिल्कुल कंफ्यूज ना होने दें, ठीक है। जैसे कि एक इसमें सेवन सी होता है कंसाइजनेस और एक सेवन सी होता है कंक्रीटनेस। अब दोनों का मतलब ये होता है कि छोटा और एग्जैक्ट, छोटा और एग्जैक्ट। अभी आप डिफरेंस देख लो। कंसाइजनेस का मतलब ये होता है कि स्पेसिफिक है ना, एकदम स्पेसिफिक मैसेज हो, उसमें ओवर इन्फॉर्मेशन ना हो, ठीक है, फालतू की चीज़ें ना हो। बट कंक्रीटनेस का मतलब होता है कि वो क्लियर भी हो, ठीक है, एग्जैक्ट तो हो, स्पेसिफिक तो हो, लेकिन क्लियर भी हो। अब जैसे मैं कह दूँ कि आ, मैं मान लो डेटा मुझे देना है, मैं लिख दूँ hundred students twelve passed and rest failed, ठीक है, हंड्रेड स्टूडेंट्स, सॉरी बहुत ज़्यादा हो गया ये तो, चलो कोई बात नहीं, hundred students twelve passed and rest failed. ये इन्फॉर्मेशन स्पेसिफिक तो है, कितने पास कितने फेल, बट ये एग्जैक्ट और क्लियर नहीं है, उसमें पढ़ने वाले को निकालना पड़ेगा कि बच्चे वे कितने फेल हो गए, ठीक है। तो अगर आप इस इन्फॉर्मेशन को ऐसे दे दो दे, कि out of hundred students twelve passed and क्या आएगा माइनस करके एटी एट आएगा, हाँ एटी एट फेल्ड, ठीक है। तो वो ज़्यादा एग्जैक्ट और क्लियर, तो ये दोनों चीज़ें फुलफिल करती है कि कंसाइज भी है, मतलब मैसेज स्पेसिफिक है, कितने पास कितने फेल और कितने थे बताया आपने यही तीन चीज़, बट उसको आपने एग्जैक्टली और क्लियरली बताया, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें हो गई, कंसाइज और कंक्रीट। कंसाइज का मतलब होता है स्पेसिफिक मैसेज और कंक्रीट का मतलब होता है एग्जैक्ट और क्लियर मैसेज, ठीक। उसके बाद आते हैं करेक्टनेस पे। करेक्टनेस का मतलब सिर्फ और सिर्फ एक्यूरेसी से होता है कि ग्रामेटिकली सही हो, स्पेलिंग वाइज सही हो, लैंग्वेज वाइज सही हो और वर्ब सही हो, उसमें एडवर्ब सही हो, ये होता है, ठीक है। That is correctness. Spelling grammar कुल मिला के सिमेंटिक एरर ना हो तो करेक्टनेस वाला फीचर आप फुलफिल करते हैं, ठीक है। फिर हमारे पास आता है क्लैरिटी। क्लैरिटी, अब आप कहोगे कि कंक्रीट में भी तुमने कहा कि क्लियर होगा, फिर अब तुम कह रही हो क्लैरिटी भी एक है। नहीं, क्लैरिटी का यहाँ पे मतलब है, जब मैंने आपको समझाया था ना कि आ, क्या समझाया था वहाँ पे, हाँ, थॉट्स और एक्सप्रेशंस कंटेक्चुअल बेसिस, कि आपने जो सोचा और आपने जो एक्सप्रेस किया, आर दे बोथ सेम? अगर वो डबल मीनिंग चीज़ें हैं, लाइक हर चीज़ का दो मीनिंग्स हो सकते हैं, ठीक है। ऐसे बहुत सारे इंग्लिश में वर्ड्स हैं जैसे वर्ड्स ऑफन कंफ्यूज नाम से चैप्टर होता था कि दो वर्ड्स सेम सेम मीनिंग देते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे जैसे कि मान लीजिए कि राइट का मतलब होता है राइट साइड भी, और राइट का मतलब ये भी होता है कि आप सही हैं, ठीक है। तो हो सकता है कि आप बोलना चाह रहे हो लिखने वाला राइट, ठीक है, या आप डायरेक्शन वाला राइट बोलना चाह रहे हो, पर उसने समझ लिया वो सही होने वाला राइट। तो कंटेक्चुअल बेसिस पे क्लैरिटी होनी चाहिए, ठीक है। And the next one is completeness. Completeness का डिस्क्रिप्शन मुझे देने की ज़रूरत है नहीं, मैसेज शुड बी कंप्लीट। जैसा मैंने जो एग्जांपल दिया कि मुझे इन्फॉर्मेशन चाहिए थी कि कितने बच्चों में से कितने पास है कितने फेल, मतलब मुझे तीन इन्फॉर्मेशन चाहिए कि बच्चे कितने हैं, पास कितने हैं, फेल कितने हैं। तो दैट मीन्स अगर आपने तीनों इन्फॉर्मेशन दी है तो वो कंप्लीट मैसेज है, ठीक है। Then next we have is consideration. अभी इसी एग्जाम्पल में आप देख लीजिए, मैंने आपसे क्या कहा था कि आपने बोल दिया वहाँ पे कि Hundred students twelve passed rest failed ठीक है? तो ये आपका यू एटीट्यूड नहीं है। आपने इसमें रीडर को कंसिडर नहीं किया। आपको जो लिखना था आपने लिख दिया। अब रीडर की मर्जी आए, वो सही से माइनस करके निकाल पाए कि कितने बच्चे फेल हैं, पास हैं तो ठीक है, वरना ठीक। तो ये गलत है। जो एक इफ़ेक्टिव Businesscommunication होता है, उसका एक सी होता है मतलब एक कैरेक्टरिस्टिक होता है कंसिडरेशन जो आपका रिसीवर है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू को या उसकी जो उसकी तरफ जो आपका अप्रोच होना चाहिए, वो बेनिवलेंट होना चाहिए, ठीक है? कि आप ऐसे मैसेज दें कि उसे इनइफेक्टिव ना लगे और उसे पढ़ के जो आपने बोला एग्जैक्ट वही समझ आए, ठीक है? हो सकता है किसी की मैथ्स अच्छी ना हो, वो ना निकाल पाए, एग्जैक्ट ना निकाल पाए, या हो सकता है कि उसने निकाला हो और सेवेंटी एट निकाल लिया उसने, ठीक है, एटी एट होना चाहिए था आंसर, सेवेंटी एट निकाल लिया और वो सेवेंटी एट के धुन में श्योर हो गया, तो ठीक है, you should have a U attitude. अगर आपसे तीन इन्फॉर्मेशन मांगी गई है, तीनों दीजिए, एग्जैक्टली दीजिए, ठीक। The last one we have is courtesy. और अगर आप कंसिडरेशन वाला जो प्रिंसिपल है उसे फुलफिल करेंगे तो कर्टसी तो होगी। आप सामने वाले के बारे में क्यों सोचेंगे, क्योंकि आप उसकी तरफ फ्रेंडली अप्रोच रखेंगे, है ना। तो अगर आप कंसीडर करेंगे तो कर्टसी तो अपने आप आ जाएगी। तो ये रहे seven principles: concise, correctness, concreteness, completeness, consideration, courtesy और क्लैरिटी, ठीक है, clarity of thoughts and expressions. Okay, उसके बाद है हमारा roleofcommunication. अभी देखो communication का रोल क्या होएगा, अगर हम कम्युनिकेट कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं। अगर मैंने आपको यहाँ पे एक पॉइंट पढ़ाया था कि communication अगर कंटेक्चुअल होगा तो अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी, अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी तो मिसअंडरस्टैंडिंग एलिमिनेट हो जाएगी। तीनों पॉइंट पढ़ाए थे, तो उन तीनों से यहाँ पे पॉइंट बनता है। मैनेजिंग कॉम्प्लेक्स सिचुएशन, मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, चलो बंदा बंदी का एग्जाम्पल ले लेते हैं, बहुत तुम लोग पढ़ते भी हो तो समझ भी जल्दी आ जाएगा। जब मिसअंडरस्टैंडिंग होती है तो what you do, you usually लोगों को कहते सुना है कि communication गैप हो जाता है या मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत हो जाती है, तो what you do the best, communicate करते हो ना, बातें रखते हो ना, तो communication का पहला रोल क्या हुआ, managing complex situation. Misunderstanding complex ही होती है चाहे जहाँ भी हो, ठीक है। तो पहला रोल है मैनेजिंग कॉम्प्लेक्स सिचुएशन। ये जो पूरा फ्लो चार्ट है ना, ये आपस में बहुत रिलेट करता है, ठीक है, इसलिए मैंने सारा टॉपिक एक साथ पढ़ा दिया और बचे हुए दो फॉर्म्स और बैरियर्स वो मैं अगले वीडियो में पढ़ाऊंगी, ठीक। उसके बाद है एस्टैब्लिशिंग कोऑपरेशन एंड अंडरस्टैंडिंग, फिर से सेम चीज़ आ गई। अंडरस्टैंडिंग हमारी तुम्हारी अच्छी होगी तो मैं तुमसे कोऑपरेट करूँगी ना, मैं तुम्हारी बात अगर समझूंगी तो मैं तुम जब मैं बात ही समझ रही हूँ तो फिर कोऑपरेशन ना होने का तो कोई मतलब ही नहीं है। मैं बात समझ रही हूँ तो मैं कोऑपरेट भी करूँगी, ठीक है। जैसे मैं तुम लोगों से कह रही हूँ सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, तो कर दो ना, ठीक है। उसके बाद है इफ़ेक्टिव ऑर्गेनाइजेशनल मैनेजमेंट, देखो मैनेजमेंट बिना communication के हो नहीं सकती है, तो communication का बट ऑब्वियसली रोल यही है कि मैनेजमेंट को इफेक्टिव किया जाए, ठीक है। And the next we have increases profits. बिना बोले प्रॉफिट कमा लोगे क्या? बिजनेस का रिप्रेजेंटेशन ही communication से शुरू होता है, ठीक है। शार्क टैंक इंडिया देख रहे हो, किसी ने देखा है? तो उसमें क्या वो लोग पिच ही तो करते हैं और उनकी पिच से इन्वेस्टर्स उन्हें चूज़ करते हैं कि क्या वो इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं या नहीं। तो that is all what role of communication, ठीक है। प्रॉफिट इंक्रीज उनका इन्वेस्टर्स से ही होना है, ठीक है। एक पॉइंट इसमें थोड़ा सा टेक्निकल सा है, फ्यूअर ले ऑफ्स। ये मैंने मैनेजमेंट की क्लास में भी पढ़ाया है। Layoffs which is employee turnover ratio, कि कितने एम्प्लॉयज आपकी कंपनी के साथ कितने साल तक जुड़े हुए हैं और कब तक काम करना चाह रहे हैं, और कितने लोग हैं ऐसे हैं आपकी कंपनी में, कितने एम्प्लॉय जो जल्दी आपकी कंपनी को छोड़ देते हैं। तो जितना बेटर communication होगा उतनी अच्छी लीडरशिप होगी। जब लीडर ही अच्छा होगा तो बंदा कंपनी क्यों छोड़ेगा, ठीक है। तो role of effectivecommunication is to fewer layoffs, मतलब एम्प्लॉय टर्नओवर रेशियो को कम करना। फ्यूअर ले ऑफ्स लिखोगे तो अच्छा सा एक्सप्लेन कर ले जाओगे, ठीक है, टेक्निकल पॉइंट है। Then next we have ease of information collection and dissemination. ये मैंने मैनेजमेंट में भी पढ़ाया है, मैंने ये पॉइंट इसलिए लिया, और भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं, मैंने ये पॉइंट इसलिए लिया है इंफॉर्मेशन कलेक्शन और डिसेमिनेशन, क्योंकि डिसेमिनेशन मैं तुम लोगों को फिर से समझाना चाह रही हूँ। डिसेमिनेशन का मतलब होता है information distribution to the appropriate receiver, मतलब जो अप्रोप्रिएट इंसान है जिसको भी इंफॉर्मेशन चाहिए उसे उसे डिस्ट्रीब्यूट करना। डिस्ट्रीब्यूट इन द सेंस कि उस तक पहुंचाना, ट्रांसमिट करना, ठीक है। तो कलेक्शन और डिसेमिनेशन इंफॉर्मेशन के रेफरेंस में यूज़ किया जाता है, ठीक है। सही इंफॉर्मेशन गेन करना और सही इंफॉर्मेशन ही ट्रांसमिट करना, जो कि ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इससे एक और पॉइंट बन गया, to improve the goodwill of company या to polish the image of company. ये भी तो communication का ही रोल हुआ ना, है ना। जितनी अच्छी बातें होंगी कंपनी के बारे में उतनी अच्छी गुडविल होएगी। The next we have is importance of communication. Important क्यों है communication? अरे ये कोई समझाने वाला टॉपिक है, चलो फिर भी बता देते हैं। अभी देखो, communication why it is important, complex situations manage कर रहा है, ठीक है। जब कॉम्प्लेक्स सिचुएशन communication मैनेज कर रहा है तो क्यों इम्पोर्टेंट होगा? इफेक्टिव मैनेजमेंट के लिए इम्पोर्टेंट होगा ना, है ना। Because it is the basis of planning and management. Planning और मैनेजमेंट का बेसिस ही communication है। तुम अपना पॉइंट रखो, मैं अपना पॉइंट रखूँ, फिर जब बेस्ट ऑल्टरनेटिव आए वो प्लान हो जाए, है ना। तो पहला पॉइंट तो यही कि because it is the basis of effective management. दूसरा पॉइंट भी तुम ऐसे ले लो, because it is the basis of effective planning, ठीक है। अब आ, आम, अगर कंट्रोल कैसे इंश्योर होगा, अच्छा कम्युनिकेटर होगा, अच्छा लीडर होगा, तभी तो लोग उसकी बात से इन्फ्लुएंस होकर बात सुनेंगे। तो इट इंश्योर्स गुड कंट्रोल। अगर कंट्रोल अच्छा है तो it ensures increment of profit, है ना, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में। अगर प्रॉफिट इंक्रीज होगा तो ऑर्गेनाइजेशन का गोल अचीव होगा। तो इससे भी एक, इससे भी एक पॉइंट बन गया कि इट, uh, प्रमोट्स ऑर्गेनाइजेशनल गोल या leads to achieve organisational goal, ठीक है। तो पॉइंट तो एंडलेस है। अभी अगर जैसे कि, uh, देखा जाए प्रमोट्स कॉर्डियल इंडस्ट्रियल रिलेशंस। देखो कॉर्डियल का मतलब होता है वार्म एंड फ्रेंडली, ठीक है, like cosy, cosy word use करते हो ना आप लोग, कॉर्डियल का वो मतलब होता है। कॉर्डियल इज, uh, समवॉट हम कह सकते हैं प्रोफेशनल वोकेबलरी है। तो इंडस्ट्रियल रिलेशंस को कॉर्डियल बनाता है, या कह सकते हैं कि प्रमोट्स कॉर्डियल इंडस्ट्रियल रिलेशन, मतलब कि इंडस्ट्री में, अ, जैसे कि एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट से रिलेटेड रहता है, वैसे कि एक इंडस्ट्री दूसरे इंडस्ट्री से इंटर रिलेटेड रहती है। जितना बेटर communication होगा उतनी कम मिसअंडरस्टैंडिंग होगी और उतना इंसान कोलैबोरेट करके चलेगा। कोलैबोरेट करके चलेगा तो बट ऑब्वियसली आगे जाएगा ही जाएगा, ठीक है। तो कॉर्डियल रिलेशन बिल्ड हो ही जाएगा जब हम तुम्हारा धंधे को आगे बढ़ाएंगे और तुम हमारे, तो तुम हमारे दोस्त, हम तुम्हारे दोस्त, ठीक है। That is cordial relation. The next we have is qualities of a good communicator. Nothing much here, कुछ खास ऐसा नहीं है। पहला क्वालिटी एक्टिव लिसनर होना चाहिए। Listening, listening should be active. मैं तुमसे बात कर रही हूँ, तुम हवा में हो, फ़ोन चला रहे हो, मैं तुमको पढ़ा रही हूँ, तुम्हारा काम बनता था कि तुम नोट्स बनाओ, तुमने नहीं बनाए, कोई बात नहीं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक में अपडेट कर रही हूँ, वहीं से पढ़ लो, पता है ना तुम नहीं बनाओगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्लैरिटी। communication में क्लैरिटी इंपॉर्टेंट है। क्लैरिटी को आप यहाँ से जोड़ सकते हैं कंटेक्चुअल वाले पॉइंट से। अगर आप क्लियर हैं कि व्हाट इज़ योर कॉन्टेक्स्ट, कि आपको किस रेफरेंस में क्या बात बोलनी है, तो मतलब आप क्लियर हैं अपनी बातों को लेके, तो you are a good communicator. जैसे मुझे, मुझे क्लियर है ना कि मुझे ट्यूसडे को communication का लेकर आना है, तो गुड तो हूँ, तो लाइक तो कर दो, ठीक है। उसके बाद है हमारा एम्पैथी फॉर अदर्स। अब एम्पैथी फॉर अदर्स सेम चीज़ यहाँ पे आ गई, कंसिडरेशन वाला C point which is U attitude. U attitude होना चाहिए। अब मैं अंग्रेजी बाचना चालू करूँ, ठीक है, मैं तुमको पढ़ाने आई हूँ, बुक रीड करने नहीं, तो, तो तुम घर पर बैठ के भी तो रीड कर लोगे। तुम मेरे चैनल तक आए हो, तुम मेरे गेस्ट हो, तो मेरा यहाँ पे फ़र्ज़ बनता है कि मैं तुमको अच्छे से समझाऊँ, तो तुमको अपनी भाषा में समझाते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा जो, अम, देखो बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, खैर कोई बात नहीं। नॉन वर्बल इंटरप्रेटर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक कह सकते हैं, इंपॉर्टेंट हेडिंग जो एक्सप्लेन करने वाली है। नॉन वर्बल का मतलब क्या?
जेस्चरल है ना, हाव भाव देख के, एक्सप्रेशंस देख के, वो जेस्चरल का मतलब तो वही हुआ ना। तो नॉन वर्बल इंटरप्रेटर का मतलब क्या, इंटरप्रेट करने का मतलब क्या, निष्कर्ष निकालना, ठीक है, कंक्लूड कर देना। तो कंक्लूड, नॉन वर्बल कंक्लूजर कैसे बनेगा कोई गुड कम्युनिकेटर? जैसे कि मैं आपको एक्सप्रेस कर रही हूँ कोई चीज़, तो मेरे हैंड मूवमेंट्स हो रहे हैं, ठीक है, कभी मेरी आईब्रो अपलिफ्ट होती है, कभी मैं यहाँ पॉइंट करती हूँ, कभी मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ, तो मेरे हैंड मूवमेंट्स मतलब मेरी बॉडी लैंग्वेज कम्प्लीटली इस पॉस्चर में है कि मैं आपको कुछ एक्सप्लेन कर रही हूँ तो वो आप एक्टिवली सुन पाएँ, ठीक है, आप, आप तक अच्छे से पहुँच जाएँ वो चीज़ें। तो that is non verbal interpreter. अगर जैसे कि आप वीडियो म्यूट भी कर दें, ठीक है, अब जैसे ये बोर्ड है, अगर मैंने यहाँ पॉइंट किया आपका वीडियो म्यूट है और मैंने यहाँ पॉइंट किया रोल ऑफ communication, तो you will understand by my gesture कि I am going to teach this topic role of communication, ठीक है। तो मैं इस टॉपिक पर पहुँच गई हूँ, यहाँ यहाँ ये ये हो गया, फिर अब मैं यहाँ पहुँच रही हूँ, फिर तुमने वीडियो अनम्यूट करा और फिर तुम सुनने लगे कि चलो ये टॉपिक मुझे नहीं आता तो मैं ये सुन ले रहा हूँ, ठीक है। तो ये जेस्ट, ये नॉन वर्बल इंटरप्रेटर हो गया। एक good communicator non verbal interpreter होता है, मतलब वो अपने जेस्चर्स से भी जता सकता है कि वो कहना क्या चाह रहा है, ठीक है। And the next topic which we sorry next heading which we have is open minded और उसके बाद है पॉजिटिव थिंकर। दोनों समझाने लायक नहीं है। तो इसी के साथ हमारी यूनिट वन ख़त्म होती है, आधी आधी बाकी है, इतनी जल्दी खुश मत हो। नेक्स्ट वीडियो बस हम यू लेकर आए। Till then take care and bye bye.